Dainik Bhaskar ग्रुप के कई ठिकानों पर गुरुवार यानी कि 22 जुलाई को आयकर विभाग ने छापा मारा। टैक्स चोरी के आरोप में कई शहरों में ये कार्रवाई की गई है। ग्रुप के भोपाल, जयपुर, अहमदाबाद और कई अन्य शहरों में बने दफ्तरों और ठिकानों पर इनकम टैक्स विभाग के अफसर जांच पड़ताल में जुटे हुए हैं। आधिकारिक सूत्रों ने जानकारी दी है कि ग्रुप के प्रमोटर्स के घरों और ऑफिसों पर भी तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। इस कार्रवाई को लेकर विपक्षी दलों ने मोदी सरकार पर निशाना साधा है। सरकार ने भी इस पर जवाब दिया है। Dainik Bhaskar ने अपने वेब पोर्टल पर एक खबर प्रकाशित की। इसमें लिखा कि कोरोना की दूसरी लहर के दौरान सरकारी खामियों की असल तस्वीर देश के सामने रखने वाले दैनिक भास्कर ग्रुप पर सरकार ने दबिश डाली है। भास्कर समूह के कई दफ्तरों पर गुरुवार तड़के इनकम टैक्स विभाग ने छापा मारा। विभाग की टीमें Delhi, Madhya Pradesh, Maharashtra, Gujarat और Rajasthan स्थित दफ्तरों पर पहुंची हैं और कार्रवाई जारी है। ये भी कहा गया है कि ये खबर रेड डालने आए आईटी अधिकारियों को पढ़ाकर पब्लिश की गई है, क्योंकि उनका निर्देश है कि हर खबर दिखाकर ही पब्लिश करनी है। खबर में आरोप लगाया गया है कि आईटी विभाग की टीम ने भास्कर में काम करने वाले कई लोगों के घरों पर भी रेड की है। दफ्तरों में मौजूद कर्मचारियों के मोबाइल जब्त कर लिए गए हैं, उन्हें बाहर नहीं जाने दिया जा रहा है। नाइट शिफ्ट के लोगों को भी दफ्तर से बाहर जाने से रोक दिया गया है। हालांकि रेड में शामिल अधिकारियों ने दावा किया है कि ये सब उनके प्रोसेस का एक हिस्सा है। पंचनामा आदि कार्यवाही होने के बाद कर्मचारियों को जाने दिया जा रहा है। कांग्रेस नेता और Madhya Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने ट्वीट किया। कांग्रेस नेता Digvijaya Singh ने ट्वीट किया। Rajasthan के सीएम और कांग्रेस के नेता अशोक गहलोत ने ट्वीट किया। Delhi के सीएम अरविंद केजरीवाल ने लिखा। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री और टीएमसी प्रमुख ममता बनर्जी ने ट्वीट किया, पत्रकारों और मीडिया घरानों पर हमला लोकतंत्र को कुचलने का एक और क्रूर प्रयास है। नरेंद्र मोदी जी ने पूरे कोविड संकट को गलत तरीके से हैंडल किया और एक भयंकर महामारी के बीच देश को उसके सबसे भयावह दिनों में ले गए। दैनिक भास्कर ने इसे बहादुरी से बताया, मैं इस प्रतिशोध भरे कृत्य की कड़ी निंदा करती हूँ, जिसका उद्देश्य सत्य को सामने लाने वाली आवाज को दबाना है। ये एक गंभीर उल्लंघन है जो लोकतंत्र के सिद्धांतों को कमजोर करता है। मीडिया में सभी से मजबूत रहने का आग्रह, हम सब मिलकर निरंकुश ताकतों को कभी सफल नहीं होने देंगे। समाजवादी पार्टी ने ट्वीट किया। सीपीआईएम के महासचिव सीताराम येचुरी का कहना है कि मोदी सरकार का रेड राज काम नहीं करेगा। सच को डराने और दबाने का प्रयास हो रहा है, लेकिन जैसे गंगा में शव तैरने लगे थे, मोदी सरकार भी छिप नहीं सकती। दबाने के लिए सेंट्रल एजेंसियों का दुरुपयोग निंदनीय है।
कैबिनेट के फैसलों की जानकारी देने के लिए बुलाई गई प्रेस कॉन्फ्रेंस में केंद्रीय खेल और सूचना प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर से इस बारे में सवाल किए गए। उनसे पूछा गया कि आरोप लगाए जा रहे हैं कि दैनिक भास्कर पर जो इनकम टैक्स का छापा पड़ा है वो लोकतंत्र की आवाज़ दबाने की कोशिश है, इस पर आपका क्या कहना है? तो अनुराग ठाकुर ने कहा, आमतौर पर हम लोग बहुत सारे प्रश्न कैबिनेट के निर्णय पर ही रखते हैं, पार्लियामेंट भी चल रही है, बाकी जगहों पर भी आपके प्रश्न का उत्तर दिया जा सकता है, लेकिन मैं इतना ही कहूँगा, एजेंसियां अपना काम करती हैं, उसमें हमारी यानी कि सरकार की कोई दखलंदाजी नहीं होती है। मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि पूरी जानकारी ज़रूर लेनी चाहिए। कई बार जानकारी के अभाव में भी बहुत सारे विषय ऐसे आते हैं जो सच्चाई से परे होते हैं। वहीं आयकर विभाग के सूत्रों का कहना है कि दैनिक भास्कर ग्रुप और उसकी विभिन्न कंपनियों द्वारा कथित टैक्स चोरी के बारे में गुप्त सूचना मिली थी, उसी के बाद ये छापेमारी की जा रही है। विभागीय सूत्रों ने यह भी दावा किया है कि पनामा पेपर लीक मामले में भास्कर ग्रुप के भी कुछ लोगों के नाम आए थे। वही खातों में कई लेन देन भी संदिग्ध हैं। खर्च दिखाने के लिए कथित तौर पर फर्जी भुगतान भी किए गए हैं। कुछ संदिग्ध कंपनियों से निवेश और शेल कंपनियों से लेन देन की जानकारी भी सामने आई है। जिन कंपनियों से इनका लेन देन होता है उनका जिक्र पैराडाइज पेपर्स कांड में भी है। आयकर विभाग ने इसके अलावा यूपी के जौनपुर में भाजपा नेता और शराब व्यवसायी ओम प्रकाश जायसवाल के फार्म हाउस और आवास पर भी छापेमारी की। ओम प्रकाश जायसवाल 2012 में शाहगंज विधानसभा से भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ चुके हैं। इस समय उनके छोटे भाई प्रदीप जायसवाल की पत्नी गीता जायसवाल नगर पालिका परिषद शाहगंज की चेयरमैन है। शुक्रिया।